सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम किसी T-Shirt में इमेजेस को फिट करते हैं। आपका कोई भी पर्सनलाइज्ड T-Shirt आप क्रिएट करना चाहते हो जिसमें इमेज आपको रखना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो इस इमेज को ओपन कर लेंगे जस्ट लाइक दिस, एंड इसका पहले बैकग्राउंड जैसे हम रिमूव करने वाले हैं, ठीक है। तो बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए आप पेन टूल से भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप जा सकते हैं सेलेक्ट में और यहाँ पे सब्जेक्ट का ऑप्शन है। इमेज की क्वालिटी आपको अच्छी लेनी पड़ेगी जिसे आप T-Shirt में यूज़ करना चाहते हैं। अभी हमारे पास जो भी हमारा कैरेक्टर है उसका सिलेक्शन हो चुका है, तो इसे हम कट करके निकाल लेंगे। और कट करने के लिए एडिट में चले जाइएगा एंड यहाँ पे कट का ऑप्शन है, cut, and once again edit में जाके यहाँ पे पेस्ट। अभी जो बैकग्राउंड है हमारा यानी ये वाला, इसे मैं रिमूव यहाँ पे कर दे रहा हूँ। तो सिलेक्शन कर लेंगे एंड डिलीट बटन प्रेस करेंगे फ्रॉम द कीबोर्ड. तो इसका मल्टीपल कॉपी आप बना के रख लेंगे। अभी इसको डायरेक्ट भी आप यूज़ कर सकते हो एंड आप चाहें तो इसमें कुछ इफेक्ट वगैरह, फिल्टर वगैरह भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने इसका एक कॉपी बना लिया, control J is the shortcut. चले जाएंगे फिल्टर में एंड फिल्टर में जाने के बाद फिल्टर गैलरी है और यहाँ पे आर्टिस्टिक वे में बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आप किसी भी एक का सिलेक्शन कर लेंगे, जैसे कि आप इसे जूम आउट पहले कर लें एंड आप देख सकते हैं किस तरह के इफेक्ट्स आपके इमेजेस में बन रहे हैं। तो जैसा भी आपको चाहिए आप यहाँ पे पिक कर लीजिएगा, आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे एंड उनके सेटिंग्स मिल जाएंगे, अकॉर्डिंगली आप उसमें चेंजेस कर सकते हैं। जैसे मुझे ये इफेक्ट अगर अच्छा लग रहा है, मुझे इस तरह का कुछ चाहिए, तो हम इस तरीके से यहाँ पे कुछ सेटिंग्स चेंज कर लेंगे, स्ट्रोक्स, लेंथ, हाईलाइट्स एरिया, या फिर आपको कोई स्केच इफेक्ट चाहिए तो जैसा भी आपको इमेज में चेंजेस चाहिए आप यहाँ पे सिलेक्शन करके आप उसे प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। ऐसे बहुत सारे T-shirts आप देखते होंगे जिसमें इस तरह के फिल्टर अप्लाई किए जाते हैं एंड उसके बाद उसका प्रिंट आउट लिया जाता है। वंस अगेन अगर आप चाहें तो इस तरह का कुछ इफेक्ट क्रिएट करना या फिर आप वाटर कलर का इफेक्ट क्रिएट करना चाहते हो तो सिंपली आपको क्लिक करना है एंड सेटिंग्स में यहाँ पे चेंजेस यहाँ से कर लेने हैं। फाइन, तो टेक्सचर को भी थोड़ा सा मैं इंक्रीज़ कर दे रहा हूँ एंड इस तरीके से आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हो। अगर आप चाहें तो यहाँ पे डिस्टॉर्ट में कई सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, या फिर आप चले जाएंगे स्केच में भी आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, स्केच में भी आप पिक कर सकते हो कोई स्केच अगर आपको बनाना है तो। और यहाँ पे इनके सेटिंग्स में आप चेंजेस कर लेंगे, इमेज बैलेंस जितना आपको चाहिए ऐसे सेट कर लेंगे एंड इस तरीके से आप यहाँ पे और चेंजेस कर सकते हो, कॉन्ट्रास्ट वगैरह जैसा भी फिल्टर आपको चाहिए आप यहाँ पे सेटिंग्स में एक बार फाइनल कर लेंगे। अगर आपको यहाँ पे चॉक का कुछ इफेक्ट इस तरीके का चाहिए, चारकोल चाहिए तो चारकोल पेंसिल का सिलेक्शन एंड यहाँ से थिकनेस को इंक्रीज एंड इंक्रीज, डिटेलिंग्स आपको ज़्यादा चाहिए आप यहाँ से डिटेलिंग्स भी ले सकते हैं एंड इंक्रीज कर सकते हैं, increase the value, lightness and darkness जैसा भी आपको चाहिए।
सो, जैसे भी आपको इफेक्ट्स क्रिएट करने, इस तरह का स्केच बनाना या फिर कुछ और ट्राई करना, you can do that from here, यहाँ से कर सकते हैं। एंड एक बार आपको लगता है ये सब सही है तो फिर ओके में क्लिक करेंगे, आपके इमेज में वो अप्लाई हो चुका है। एंड इसे उठा के आप ले जाएंगे Mockup पे। अभी मैं आपको Mockup यहाँ पे ओपन करके दिखाता हूँ। ये हमारे पास T-Shirt का एक Mockup है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा इसे एंड ट्राई कर लीजिएगा खुद से। यहाँ पे T-Shirt में पहले चेक करेंगे तो ये इसमें आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे सिंगल क्लिक करेंगे ये ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ पे चेक करेंगे लेयर कौन सा हमारा काम का है, तो इसमें से ये जो हमारे पास बना है T-Shirt Mockup, ये हमें चेंज करना है, this one. और एक स्मार्ट ऑब्जेक्ट है, डबल क्लिक आप करेंगे तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट आपका सेपरेट टैब में ओपन हो जाएगा, जैसा कि हमें पता है ऐसा होता है। एंड यहाँ पे डिज़ाइंस जो है इसे मैं हाइड कर दे रहा हूँ। एंड यहाँ पे आप इस वाले इमेज को ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे, सेकंड वाला जो टैब हमारे पास ओपन हुआ था। एंड इसे स्केल कर लेंगे आप जैसा भी आपको T-Shirt में चाहिए। ऑल्ट एंड शिफ्ट बटन को होल्ड करके यूनिफॉर्म स्केलिंग हम कर लेंगे। एंड T-Shirt में हम चेंज करके देख लेंगे कि साइज़ हमें कैसा चाहिए। अभी नीचे का जो पार्ट है वो हमारा यहाँ पे कट है, अगर आपको कट इस तरह से चाहिए तो आप रख सकते हो, या फिर आप इसमें भी राउंडेड अगर आपको करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। आप चाहे तो डायरेक्ट भी ले लीजिएगा, या फिर आप चाहे तो नीचे कोई टेक्स्ट यहाँ पे रखना तो वो टेक्स्ट भी रख सकते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ नेम वगैरह अगर आप रखना चाहते हैं, फॉन्ट वगैरह, तो वो रख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो सर्कुलर रख सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पे चले जाइएगा शेप में, एंड शेप में जाके एलिप्स का सिलेक्शन कर लेंगे। एंड एलिप्स आप यहाँ पे ड्रॉ कर लीजिएगा इसके ऊपर। मेक श्योर कि आप अल्ट एंड शिफ्ट को होल्ड करके ड्रॉ करें। एंड एक बार आपने इसे ड्रॉ कर लिया, देन इसके पोजीशन को चेंज कर लेंगे। एलिप्स के लेयर का सिलेक्शन और इसके पोजीशन को आप चेंज कर लोगे एंड इमेज इसके इनसाइड में हो जाएगा। कंट्रोल बटन को होल्ड करके एलिप्स वाले में आप क्लिक करेंगे तो रीजन का सिलेक्शन हो जाएगा कट का, और फिर ये वाला जो लेयर है आपका जिसमें इमेज रखे हो आप, इसका सिलेक्शन कर लेंगे एंड मास्क में क्लिक कर देंगे तो रेस्ट सभी चीज़ें हाइड हो जाएंगी। एंड ऊपर से एलिप्स जो है इसे हम ऑफ कर देने वाले हैं। एंड यहाँ पे जो है इसे फाइल में जाके सेव करना पड़ेगा ताकि वो अपडेटेड यहाँ पे हो जाए। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि आपके T-Shirt में एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक आ चुका है। एंड यहाँ पे आपने सिंपली अपने कुछ सेटिंग्स करके यहाँ पे बहुत अच्छा सा इफेक्ट क्रिएट किया एंड अपने इमेज को इस तरीके से आपने कन्वर्ट कर दिया। एंड Mockup हमने यूज़ किया जिससे एक आपको व्यू आ गया होगा कि किस तरीके से आपका फाइनल आउटकम आएगा। इसीलिए मॉकअप्स हम लोग यूज़ करते हैं कि फाइनल जो प्रोडक्ट का आउटपुट है उसका फील आपको प्रॉपर आ जाए। एंड आई होप गाइस आपको आइडिया आ गया होगा कि कैसे इस चीज़ को करना है। सो, इस तरीके से T-Shirt में हम लोग आ, कुछ डिज़ाइंस वगैरह भी बना सकते हैं और किसी इमेज को भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक इमेज यूज़ किया एंड इसे Mockup में प्रेजेंट करने से बेनिफिट ये होता है कि हमें आइडिया आ जाता है कि कैसा look and feel final product का हमारा आने वाला है, और आप इसी तरीके से इमेजेस को यूज़ करके यहाँ पे भी लुक को चेंज कर सकते हैं। कुछ छोटी-छोटी चीज़ें जो आपको ध्यान यहाँ पे रखनी पड़ेगी, जैसे कि मैंने सर्कल लास्ट में डाला, मैंने एक बेसिक इमेज की जगह कुछ उसमें फ़िल्टर वगैरह लगा के उसके लुक को चेंज किया जिससे कि थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगने लगा ये।
So I hope guys you found this video useful. अच्छा लगा हो हमारा ये सेशन तो लाइक करें, हमें मोटिवेट करें एंड गाइज प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि अपकमिंग डेज पे आपको वीडियोस प्रॉपर मिलती रहे। किसी तरह के डाउट्स है तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो पे कुछ और नए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ। So that's all for this, bye and take care.